नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, सेहत से है प्यार तो भूल कर भी एक साथ ना खाएँ ये चीज़ें। आमतौर पर लोग बैलेंस डाइट की बात तो करते हैं, लेकिन किसके साथ क्या खाना है इसका ध्यान जरा भी नहीं रखते। फल, दूध, दही, सलाद, दालें और मीट हेल्दी फ़ूड तो होते हैं, लेकिन पोषण तभी मिलता है जब आप इसे सही कंपोजिशन के साथ खाएँ। दरअसल हम एक साथ कई सारे पौष्टिक चीज़ें खाते हैं, लेकिन सभी चीज़ों को एक साथ खाने से फ़ायदे की जगह नुकसान भी हो सकता है। आयुर्वेद में सही कॉम्बिनेशन वाले खाने पर जोर दिया जाता है। आयुर्वेद के मुताबिक अगर अलग-अलग नेचर की चीज़ों को एक साथ हम खाते हैं तो वो हमें फ़ायदे की जगह नुकसान भी देता है। इसका मतलब हमें दो अलग-अलग नेचर वाली चीज़ों को एक साथ नहीं खाना चाहिए, यानी कि जिसका तापमान बहुत ठंडा या गर्म हो, स्वाद में मीठा या नमकीन, गुड़ में हल्का या भारी। अगर किसी चीज़ की तासीर ठंडी या गर्म अलग-अलग हो तो उन्हें एक साथ नहीं खाना चाहिए। आज की वीडियो में हम खाने पीने की कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में बता रहे हैं जिन्हें एक साथ खाना मना ही है। तो आइए वीडियो में सबसे पहले देख लेते हैं दही के साथ क्या-क्या नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, दही के साथ खट्टे फल नहीं खाने चाहिए। दरअसल दही व फलों में अलग-अलग एंजाइम्स होते हैं जिसके कारण वे पच नहीं पाते हैं, इसलिए दोनों को एक साथ लेने की सलाह नहीं दी जाती। दही की तासीर ठंडी होती है, इसलिए उसे किसी गर्म चीज़ के साथ नहीं खाना चाहिए। जैसे कि मछली की तासीर गर्म होती है, इसलिए हमें दही के साथ मछली का सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, पराठे व तली भुनी चीज़ों के साथ दही का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि दही फैट के डाइजेशन में रुकावट डाल सकता है, जिससे व्यक्ति का मोटापा बढ़ सकता है। इसके अलावा दोस्तों, दही के साथ खजूर और चिकन खाना हानिकारक हो सकता है। आज के वीडियो का दूसरा चीज़ देखते हैं कि आखिर दूध के साथ क्या नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, दूध एक एनिमल प्रोटीन होता है, इसके साथ तली भुनी चीज़ें खाने से हमें रिएक्शन हो सकती है। दोस्तों, दूध के साथ नमकीन वाली चीज़ों को नहीं खाना चाहिए। मिल्क वाली चाय के साथ कोई भी नमकीन की चीज़ नहीं खाना चाहिए, क्योंकि नमक के मिलने से जो मिल्क होता है उसका प्रोटीन जम जाता है और उसके पोषण में कमी आ जाती है। इसके अलावा दोस्तों, दूध के साथ फलों को भी नहीं खाना चाहिए। दूध में मौजूद कैल्शियम फलों में पाए जाने वाले एंजाइम को सोख लेता है, जिससे शरीर को बराबर पोषण नहीं मिल पाता। दोस्तों, इसके अलावा हमें उड़द की दाल को खाने के बाद दूध नहीं पीना चाहिए। अंडा हो, मीट हो और पनीर हो, इसके खाने के बाद हमें दूध का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इनको एक साथ खाने से डाइजेशन में दिक्कत आ सकती है।
दोस्तों, अब आइए वीडियो में हम देख लेते हैं कौन-कौन से ऐसे फल हैं जिनको कि एक साथ नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, संतरा और केला एक साथ नहीं खाना चाहिए, क्योंकि जो खट्टे फल होते हैं वो मीठे फलों से निकलने वाले शुगर में रुकावट पैदा करती हैं, जिससे कि पाचन तंत्र में हमें दिक्कत हो सकती है और ये पौष्टिकता में भी कमी ला सकती है। और दोस्तों, अगर हम देखें कि शहद के साथ हमें क्या नहीं खाना चाहिए, तो दोस्तों शहद को कभी भी गर्म करके नहीं खाना चाहिए। बुखार अगर आपका बढ़ रहा है तो इसमें भी आप शहद के प्रयोग से आपको बचना चाहिए, इससे शरीर में पित्त बढ़ सकता है। शहद व मक्खन आपको एक साथ नहीं खाने चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा घी और शहद को कभी भी एक साथ नहीं खाने चाहिए। दोस्तों, मछली के साथ काली मिर्च का सेवन नहीं करना चाहिए। मछली खाने के बाद भी आपको काली मिर्च के सेवन से बचना चाहिए, यह आपको नुकसान दे सकता है। इसके अलावा दोस्तों, तिल के साथ पालक का उपयोग नहीं करना चाहिए। साथ ही तिल के तेल में कभी भी भूल कर भी पालक का कोई भी आइटम्स फूड ना बनाएं, ऐसा करने से आपको डायरिया हो सकता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूं कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।